नमस्कार दोस्तो, मैं पाउन, मेरे चैनल टेकी पाउन में आप सबका स्वागत करता हूँ मेरे चैनल पर आपको संपूर्ण मनुविज्यान, शिक्षा मनुविज्यान, शिक्षा सास्त्र, बाल विकास, एक्ट्स, राइट्स, एन्सीफ 2005 और जितने भी शिक्षन से संबंदित टॉपिक्स हैं वो सभी मेरे चैनल पर आपको मिल जाएंगे, आप उन्हें प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं आज का टॉपिक है बाल विकास के अध्यन की विदियां, पॉइंट नंबर चार, समकालीन अध्यन विदि इस अध्यन परणाली में बिन बिन आयूस्तर के बालकों के समूव को चुना जाता है तो पहले था पहले तो बालकों को चुन लेते उनके अलग-लग एजग्रूप के नुसार और फिर उनकी जो शारीरिकों मान से क्योंगेत होती है उसके अनुसार उनका observation किया जाता है उनका समस्या का अध्यन किया जाता है अंत में आकडों के ओसत मानों के आधार पर विकास के करम को ग्याद कर लिया जाता है इस प्रणाली में विभिन आयुस्तर के बालकों के करमिक विकास का तुलनात्मक अध्यन किया जा सकता है क्योंकि इसमें एक साथी अलग-अलग आयुस्तर के बालकों को ले लिया गया है और उन पर रिसर्च की जा रही है, उन पर अध्यन किया जा रहा है, तो एक साथ अलग-अलग जो ग्रूप है, एज ग्रूप है, उनका तुलनात्मक अध्यन भी फिर इसके करण संभव हो जाता है.